प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि गणित में अभी हम लोग द्विघात समीकरण पढ़ाई कर रहे हैं, ये जो कि आपका चार नंबर चैप्टर है। और इस चैप्टर में अभी हम लोग प्रश्नावली चार दशमलव दो पढ़ाई कर रहे हैं और आज आपका चार दशमलव दो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने वाला है। और इसके दो क्वेश्चन हम लोग बना भी चुके हैं। आज हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर तीन से आगे बढ़ेंगे। आपका जो क्वेश्चन नंबर तीन है वो आपके सामने है। पूछा जा रहा है कि ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग सत्ताईस हो और गुणनफल एक सौ बिरासी हो। तो हमने आपको बार बार बताया है कि जो निकालने के लिए बोला जाएगा उसे ही हम क्या करेंगे, मानेंगे। तो चलिए हल करते हैं हम लोग। ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग सत्ताईस है, मतलब दो गो संख्या आपको निकालना है, पहली संख्या और दूसरी संख्या। तो हम लोग पहले मानते हैं कि पहली संख्या कौन है, दूसरी संख्या कौन है। तो लिखेंगे माना कि, माना कि पहली संख्या या फिर प्रथम संख्या, प्रथम संख्या बराबर x। हमने प्रथम संख्या x मान लिया। लिखेंगे इसीलिए दूसरी संख्या बराबर। देखिए दूसरी संख्या क्या होगा, तो क्वेश्चन में बोला कि जिसका योग सत्ताईस हो, मतलब ऐसी दो संख्या आपको निकालना है जिसका योग सत्ताईस हो, मतलब दो संख्या को जोड़ते हैं तो सत्ताईस पूरता है। अब उसमें से अगर हम एक संख्या x मान लिए हैं तो दूसरा संख्या होगा सत्ताईस माइनस एक्स, बिल्कुल सही है, क्योंकि सत्ताईस दोनों संख्या का योग है, उसमें से अगर एक संख्या निकाल देंगे तो दूसरा संख्या बच जाएगा, तो दूसरा संख्या होगा आपका सत्ताईस माइनस एक्स। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से प्रश्न में यहाँ पर एक बात बोला गया है कि गुणनफल एक सौ बिरासी है, यानी कि उस दोनों संख्या को गुना करते हैं तो एक सौ बिरासी मिलता है, बिल्कुल सही भाई। जिसमें पहला संख्या आप देख सकते हैं कि x है और दूसरा संख्या है सत्ताईस माइनस एक्स। इस दोनों को गुना कीजिएगा तो आपको मिलेगा एक सौ बिरासी, ऐसा क्वेश्चन में बोला गया है। अब इसी स्थिति को हम क्या करेंगे, हल करेंगे तो आपको एक द्विघात समीकरण मिलेगा, उसको हल करके x का मान निकालेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए प्रश्न में बोला गया था कि गुणनफल एक सौ बिरासी है, मतलब पहली संख्या और दूसरी संख्या को गुना कीजिएगा तो एक सौ बिरासी मिलेगा। तो जैसा कि हमने कर भी दिया है, दोनों गुना के स्थिति में लिखा है तो वो एक सौ बिरासी के क्या है, बराबर है।
अब चलिए बढ़ते हैं आगे, समझिएगा। X को सत्ताईस से गुना कीजिए तो ये सत्ताईस एक्स होगा और x को माइनस एक्स से गुना करेंगे तो एक्स एक्स स्क्वायर होगा, बराबर में हो जाएगा एक सौ बिरासी। हम एक सौ बिरासी को बाएं ले आएंगे, लेकिन देखिए ये माइनस एक्स एक्स स्क्वायर जो दिख रहा है उसको पहले लिख लीजिए। माइनस एक्स एक्स स्क्वायर को पहले हम क्या कर लेते हैं, लिख लेते हैं माइनस एक्स स्क्वायर, ये प्लस सत्ताईस एक्स हो जाएगा, प्लस में क्या होगा सत्ताईस एक्स। एक सौ बिरासी को बाएं लाएंगे तो ये माइनस एक सौ बिरासी बराबर दाहिने में बच जाएगा जीरो। अब हम क्या करेंगे तो माइनस कॉमन ले लेंगे, इसमें से माइनस कॉमन लीजिएगा तो क्या होगा देखिए, माइनस कॉमन लीजिएगा तो आपको मिलेगा प्लस एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स और प्लस एक सौ बिरासी और बराबर में है जीरो। अब हम आ जाएंगे इधर, समझने की कीजिएगा कोशिश, क्या होगा देखिएगा। ये माइनस आप दाहिने साइड भेज देंगे तो आपको बाएं साइड में केवल मिल जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स आर प्लस एक सौ बिरासी बराबर जीरो। यह एक शुद्ध समीकरण आपको मिल गया। इस समीकरण को आप हल कीजिएगा तो x का मान मिल जाएगा। तो चलिए हल करते हैं। हल करने के लिए ए को सी से गुना करते हैं तो ए का मान यहाँ पर एक है क्योंकि एक्स एक्स स्क्वायर के साथ कुछ भी नहीं है, आर सी का मान एक सौ बिरासी है। एक सौ बिरासी को एक से गुना कीजिएगा तो एक सौ बिरासी ही मिलेगा। अब आपको एक सौ बिरासी का ऐसा दो गुणनखंड निकालना है जिसको जोड़ करके सत्ताईस पुराना है। तो चलिए निकालते हैं। दो से लगाइएगा तो ये हो जाएगा इक्यानवे दूना एक सौ बिरासी, ठीक है। फिर आप लगा दीजिए सात से, तो तेरह सत्ते इक्यानवे। अब सात दूना कितना होता है चौदह, आगुने ये हम कर देंगे तेरह, तो चौदह गुने तेरह, एक सौ बिरासी का ऐसा गुणनखंड है जिसको जोड़ने पर पूरेगा सत्ताईस। तेरह और चौदह कितना होगा सत्ताईस होगा, ठीक है। तो इस चौदह और तेरह के अनुसार हम सत्ताईस को दो भागों में तोड़ेंगे। ये आपको एक्स एक्स स्क्वायर दिख रहा है तो एक्स एक्स स्क्वायर लिख लीजिए। माइनस सत्ताईस एक्स को हम लिखेंगे माइनस तेरह एक्स और माइनस चौदह एक्स। आप प्लस एक सौ बिरासी को बिल्कुल सेम टू सेम लिखना है और दाहिने में जीरो लिखना है। अब ऐसा करने से आपको जोड़ा पुर रहा है, तो दोनों जोड़ा में देखिए कि क्या कॉमन है। दोनों जोड़ा में क्या देखना हमें, कॉमन क्या है यह देखना है। तो आइए शुरू करते हैं।
यहाँ पर आप x कॉमन ले सकते हैं, x से x स्क्वायर को भाग दीजिएगा तो x मिलेगा और x से तेरह x को भाग दीजिएगा तो तेरह मिलेगा। इसमें आप माइनस चौदह कॉमन ले लीजिए तो माइनस चौदह से माइनस चौदह कट जाएगा, x बचेगा, माइनस और ये प्लस हो जाएगा, माइनस एक सौ बिरासी को चौदह से भाग दीजिएगा तो तेरह मिलेगा, बराबर जीरो। कोष्ठ के अंदर दोनों चीज़ सेम है, मतलब यहाँ तक चीज़ आपने ठीक किया है। X माइनस तेरह में से कोई एक ले लीजिए और x माइनस चौदह जो बाहर में दिख रहा है वो आप ले लीजिए, x माइनस चौदह बराबर जीरो। अब आप क्या कीजिए तो x माइनस तेरह को जीरो के बराबर कर दीजिए और x माइनस चौदह को जीरो के बराबर कर दीजिए, तो क्या होगा, x बराबर यहाँ पर मिलेगा प्लस तेरह और यहाँ पर x बराबर मिल जाएगा प्लस चौदह। देखिए ये x का दो मान मिल रहा है आपको, एक तेरह और एक चौदह, लेकिन x का कोई एक ही मान हम लेंगे क्योंकि x है प्रथम संख्या। तो अगर x का मान हम तेरह लेते हैं तो प्रथम संख्या क्या हो जाएगा और चौदह लेंगे तो प्रथम संख्या क्या हो जाएगा वो देखते हैं, लिखेंगे। देखो कई बार कई सारे टीचर क्या कहेंगे और कई सारे लोग क्या करते हैं, इसको पहली संख्या इसको दूसरी संख्या बोल देते हैं, एकदम गलत है ये बोलना। ये दोनों तो पहली संख्या ही है क्योंकि x है और x को हमने प्रथम संख्या माना है। ये दो, इसमें से कोई एक पहली और कोई एक दूसरी नहीं होगा। यहाँ पर देखिएगा कि पहली संख्या और दूसरी संख्या कैसे निकालेंगे हम, लिखेंगे यहाँ प्रथम संख्या बराबर हमने x माना था, तो प्रथम संख्या x था, x का मान हम लेते हैं तेरह, चौदह नहीं लेते हैं, तेरह लेते हैं। तो अगर आप तेरह लीजिएगा तो दूसरी संख्या, दूसरी संख्या क्या होगा, दूसरी संख्या सत्ताईस माइनस एक्स क्या होगा, सत्ताईस माइनस एक्स, यानी कि सत्ताईस माइनस तेरह, सत्ताईस माइनस एक्स का मतलब सत्ताईस माइनस तेरह, क्योंकि आपने x का मान ऑलरेडी निकाल लिया है तेरह, तो सत्ताईस माइनस कितना होगा तेरह, तो सत्ताईस में से तेरह घटाइएगा तब जो आएगा चौदह, ये आपका फाइनल आंसर होगा तेरह और चौदह, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि ये तेरह पहली संख्या चौदह दूसरी संख्या, ऐसा नहीं बोलेंगे कभी भी, तो फिर आपका मार्क कट जाएगा। इस तरह से आप आंसर लिखेंगे नीचे में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चार पूछ रहा है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है। देखो यहाँ पर दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक आपको निकालना है। दो मतलब दो और क्रमागत मतलब लगातार, धनात्मक पूर्णांक मतलब प्लस वाली संख्या यानी कि प्लस पूर्णांक निकालना है आपको। तो क्रमागत मतलब होता है लगातार। जब कभी भी कोई लगातार संख्या लेते जैसे कि पाँच के बाद छः, तो ये है क्रमागत धनात्मक पूर्णांक। दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक है। अगर इसको x मानते हैं तो ये क्या होगा, x प्लस वन होगा, यानी कि किसी संख्या का जस्ट अगला संख्या निकालने के लिए हमें x, आ, उसमें वन जोड़ना पड़ता है। इसको पाँच और इसको पाँच प्लस वन लिख सकते हैं। तो किसी संख्या का जस्ट अगला संख्या प्राप्त करने के लिए उसमें हम एक जोड़ते हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं कि दो धनात्मक कर, दो लगातार धनात्मक पूर्णांक x और x प्लस वन है। अब इसी के साथ हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो जो क्वेश्चन में निकालने के लिए बोला गया है पहले उसे ही क्या करेंगे, हम मानेंगे। लिखेंगे माना कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक x और x प्लस वन है। क्या लिखेंगे, माना कि, माना कि दो क्रमागत, माना कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक x और x प्लस वन है। हमने मान लिया कि दो को धनात्मक पूर्णांक जो है ना वो एक वो x है और एक x प्लस वन है। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न में क्या बोला गया है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है। वर्गों का योग। अब बताइए पहली संख्या कितना है, x, तो x का वर्ग क्या होगा, x स्क्वायर। दूसरी संख्या कितना है, दूसरी संख्या है x प्लस वन, तो x प्लस वन का वर्ग क्या होगा, x प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये हो गया वर्गों, आ, वर्ग हो गया दोनों का। इसका कर दीजिए योग, दोनों के वर्गों का योग जो है वो तीन सौ पैंसठ के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर, तीन सौ पैंसठ के बराबर। वर्गों का योग, दोनों को पहले वर्ग कर दिया, फिर हमने क्या कर दिया, जोड़ दिया। अब इस दोनों के वर्गों का योग हो गया और क्वेश्चन में बोला कि दोनों के वर्गों का योग तो तीन सौ पैंसठ है, तो हम इसके वर्गों का योग कर दिए, इसको तीन सौ पैंसठ के बराबर भी कर दिए। अब इसको हल करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। तो एक्स एक्स स्क्वायर को तो आप सेम टू सेम लिखिएगा, प्लस है तो प्लस लिखेंगे। X प्लस वन का होल स्क्वायर यानी कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर आप इसे तोड़ सकते हैं। तो चलो भाई तोड़ते हैं, क्या दिक्कत है, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ते हैं, क्या होगा समझिएगा।
ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे तो काम बहुत ही सिंपल हम यहाँ पर बना लेंगे। देखिएगा कैसे, ए स्क्वायर यानी कि x square plus two a b, तो टू ए बी तो ये टू एक्स होगा, और प्लस बी स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर, ठीक है। और दाहिने में तीन सौ पैंसठ, इसको ले आते हैं बाएं, ये हो जाएगा माइनस तीन सौ पैंसठ, बाएं आएगा तो माइनस तीन सौ पैंसठ होगा, दाहिने में बच जाएगा जीरो। अब क्या होगा देखिए, ये एक एक्स स्क्वायर और एक एक्स स्क्वायर हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर, प्लस में यहाँ पर आपको दिख रहा है दो एक्स, ठीक। और फिर ये एक का स्क्वायर कितना होगा भाई साहब, एक का स्क्वायर तो एक होगा, माइनस तीन सौ पैंसठ, तो तीन सौ पैंसठ में से एक घटाइएगा तो होगा तीन सौ चौंसठ, तीन सौ पैंसठ में से एक घटाएंगे तो तीन सौ चौंसठ होगा। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं तीन सौ चौंसठ। कैसे हुआ तीन सौ चौंसठ वो समझ पा रहे होंगे आप लोग। रेगुलर पढ़िएगा, शुरू से अंत तक पढ़िएगा तो, तो सब कुछ समझ पाइएगा, नहीं रेगुलर पढ़िएगा, शुरू से अंत तक नहीं क्लास में बने रहिएगा तब कुछ नहीं समझिएगा, ये गारंटी है हमारी। तो हम बढ़ जाते हैं अब आगे। ये एक शुद्ध द्विघात समीकरण आपको मिल चुका है, इसमें आप दो कॉमन ले सकते हैं। चलो दो कॉमन ले ही लेते हैं हम। दो कॉमन लीजिएगा तो यहाँ पर केवल एक्स स्क्वायर बचेगा, यहाँ पर केवल एक्स बचेगा। तीन सौ चौंसठ को अगर दो से भाग दीजिएगा, दो कॉमन लेने का मतलब दो से भाग देना, तो तीन का सॉरी दो का दो, दो अट्ठे सोलह, दो दूना चार, एक सौ बिरासी हुआ और बराबर में हो गया जीरो। एक सौ बिरासी बराबर क्या हो गया जीरो। अब हम अगर आगे बढ़ेंगे तो ये दो दाहिने भेज देंगे, बट्टा के नीचे जीरो के नीचे जाएगा तो जीरो हो जाएगा, तो बचेगा यहाँ पर आपका x x square plus x और प्लस एक सौ बिरासी बराबर जीरो। इस समीकरण का आप हल करेंगे। अब क्या हल आ, क्या करेंगे, हल करेंगे। तो चलिए हल करते हैं, वही वाला विधि, ए को सी से गुना करेंगे तो ए को ए का मान एक है, सी का मान एक सौ बिरासी है, एक सौ बिरासी का आप दो गुणनखंड निकालेंगे, दो से देंगे इक्यानवे होगा, फिर सात से दीजिए तेरह सत्ते इक्यानवे, सात दूना कितना होगा चौदह होगा, आगुण ये तेरह, चौदह गुने तेरह एक सौ बिरासी होगा। तो चौदह और तेरह आपको एक द्विघात सॉरी दो गुणनखंड मिला। इसी दो गुणनखंड के अनुसार हम इसको तोड़ेंगे। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो मैं प्लस लिख रहा हूँ ना, ये प्लस नहीं होगा माइनस होगा। आप लोग भी हल्का ध्यान दिया करें हमेशा। ये माइनस तीन सौ पैंसठ है ना, तो ये माइनस तीन सौ चौंसठ होगा, और ये माइनस एक सौ बिरासी होगा, और ये भी माइनस एक सौ बिरासी होगा, ये ध्यान रखें। ये हल्का हल मिस्टेक हो रहा था तो आपने समझ लिया कि क्या हुआ। अब दूसरी बात याद रखिएगा कि यहाँ पर एक सौ बिरासी का ऐसा दो गुणनखंड निकालना था जिसको घटा करके एक पुराना था, क्योंकि बी का मान एक है, बिल्कुल पूरा है। चौदह में से तेरह घटाएगा तो एक ही मिलेगा, यानी कि हम यहाँ पर अब करेंगे क्या, एक्स एक्स स्क्वायर को सेम टू सेम लिखेंगे। ये एक एक्स दिख रहा है ना, इसको हम लिख देते हैं प्लस चौदह एक्स आ माइनस तेरह एक्स, प्लस चौदह एक्स आ माइनस लिख देते हैं तेरह एक्स। चौदह में से तेरह घटाएगा तो एक मिल जाएगा, माइनस में एक सौ बिरासी है तो एक सौ बिरासी लिख देंगे, बराबर में जीरो है तो जीरो लिख देंगे। अब क्या होगा, एक्स एक्स स्क्वायर प्लस चौदह एक्स में एक्स कॉमन ले लेंगे हम, तो यहाँ बच जाएगा एक्स। चौदह एक्स में से एक्स कॉमन ले लिए हैं तो बच जाएगा केवल चौदह, ठीक है। और फिर यहाँ पर आप माइनस तेरह कॉमन ले लीजिए। माइनस तेरह कॉमन लेने से होगा कि माइनस तेरह से माइनस तेरह कट जाएगा, एक्स बचेगा, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, एक सौ बिरासी को तेरह से भाग दीजिएगा तो मिलेगा चौदह और बराबर हो गया जीरो। अब आप क्या करें भाई साहब, चौदह एक्स प्लस चौदह में से कोई एक एक्स प्लस चौदह ले लीजिए और एक्स माइनस तेरह जो बाहर में दिख रहा है, एक्स माइनस तेरह यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, उसको एक कोष्ठ में बंद कर दीजिए, बराबर में जीरो लिख दीजिए। अब करना यूँ है, ध्यान से देखिएगा, दोनों को जीरो के बराबर करना होगा तो करो भाई सब, क्या दिक्कत है। एक्स प्लस चौदह को जीरो के बराबर करेंगे और एक्स माइनस तेरह को भी जीरो के बराबर करेंगे, तो यहाँ पर जो आपको x बराबर मिला वो माइनस चौदह मिला और यहाँ पर आपको x का जो वैल्यू मिला वो प्लस तेरह मिला। तो क्या होगा भाई समझिएगा, यहाँ पर यहाँ पर x का दो मान मिल रहा है, एक तेरह मिल रहा है, एक चौदह मिल रहा है, कौन लिया जाए तो तेरह वाला लेंगे हम, चौदह वाला नहीं लेंगे क्योंकि ये माइनस में है और क्वेश्चन में हमें धनात्मक पूर्णांक ही लेना है, ऋणात्मक पूर्णांक नहीं लेना है। तो यहाँ पर आपको एक संख्या तो मिल गया, प्रथम संख्या x तो लिखेंगे, अतः अतः आपको दो धनात्मक पूर्णांक निकालना था ना, तो उसमें से एक हो गया आपका तेरह, यह लिखेंगे अतः प्रथम संख्या, प्रथम संख्या बराबर x हमने माना था तो x का मान मिल गया तेरह, एवं दूसरी संख्या, एवं दूसरी दूसरी संख्या, दूसरी संख्या भाई साहब x प्लस वन था, तो x प्लस वन करेंगे, x भाई साहब आपके तेरह हैं, तेरह प्लस वन चौदह हो जाएगा, कितना होगा चौदह होगा। इसका मतलब दो लगातार क्रमागत धनात्मक पूर्णांक जो है वो एक तेरह और एक चौदह होगा, ये तेरह चौदह आपके फाइनल आंसर हो जाएंगे। इस तरीका से आप लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, कभी भी नहीं, एकदम फिनिशिंग तरीका से आप बना पाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और अगले चीज़ों को समझने सीखने की कोशिश कीजिएगा। बहुत ध्यान देने की यहाँ पर आपको ज़रूरत है। हल्का एक पेज ले लेते हैं क्योंकि इसमें हल्का कुछ लंबा चौड़ा करना पड़ेगा, तो एक मिनट वेट कीजिएगा। ये एक खाली पेज ले लेते हैं। चलिए अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं जो कि आपके पाँच नंबर क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ध्यान दीजिएगा, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन है कि एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से सात सीएम कम है, यदि विकर्ण तेरह सीएम का हो तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। समकोण त्रिभुज से संबंधित क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए कि ये एक समकोण त्रिभुज है, हमने यहाँ पर जो बनाया ये क्या है, एक समकोण त्रिभुज है, ये मान लीजिएगा। और यहाँ पर ये है नब्बे डिग्री वाला कोण, यानी कि ये है समकोण। तो अब आप सभी जानते हैं, अगर हम इसका नाम ए दे देते हैं, ये बी है, ये सी है, तो 90 डिग्री के सामने जो होता है वो कर्ण होता है। तो क्वेश्चन में बोला कि कर्ण है तेरह सी एम का, कर्ण तेरह सी एम का हो तो कर्ण हो गया आपका तेरह सी एम, ठीक है। और आगे बोला गया है इधर कि समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से सात सी एम कम है, ऊंचाई जो है वो आधार से सात सी एम कम है। तो मान लीजिए कि आधार है x, आधार कितना हमने मान लिया, x मान लिया। आधार अगर हम x मानते हैं तो इसका ऊंचाई जो है वो आधार से सात सी एम कम है, इसका मतलब ऊंचाई x माइनस सात हो जाएगा। ऊंचाई कितना हो जाएगा, x माइनस सात हो जाएगा। तो यहाँ पर इस फिगर में आपको दिख रहा है कि AC भुजा जो है वो कर्ण है और कर्ण का मान आपको तेरह दिया गया है, लेकिन BC आधार है और AB ऊंचाई है, इसका एक्यूरेट वैल्यू नहीं है, इसी आपको AB और BC का मान निकालना है। तो चलिए शुरू करते हैं, चीज़ों को सीखने समझने की कोशिश करते हैं। हमने आपको बताया था कि जब कभी भी इस तरह के कथन वाले क्वेश्चन को बनाने के लिए जाइए तो वह मान लीजिए जिसको ज्ञात करना है। लिखेंगे माना कि माना कि समकोण त्रिभुज का आधार समकोण त्रिभुज का आधार बराबर x C M, x C M हमने आधार मान लिया एक्स सी एम, इसीलिए आप लोग बताइए कि ऊंचाई कितना होगा। इसीलिए अगर बात जो है अगर ऊंचाई का किया जाए, किसका, ऊंचाई का, तो ऊंचाई कितना होगा? तो ऊंचाई क्वेश्चन बोला कि ऊंचाई जो है ना आधार से सात सी एम कम है, तो आधार x है, इसमें से सात कम करेंगे मतलब सात घटाएंगे तो x माइनस सात सी एम होगा, x माइनस सात सी एम होगा। और इस तरीका से आप देख सकते हैं कि आधार, ऊंचाई और कर्ण, ये तीनों आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। आधार है आपका x, ऊंचाई है सात माइनस एक्स और कर्ण है तेरह। यह है समकोण त्रिभुज, और समकोण त्रिभुज में लागू होता है पाइथागोरस प्रमेय। समकोण त्रिभुज में लागू क्या होता है? पाइथागोरस प्रमेय लागू होता है। तो अब इस समकोण त्रिभुज पर हम पाइथागोरस प्रमेय लागू करेंगे, तो लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से। क्या लिखेंगे? पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। समझिएगा कि पाइथागोरस प्रमेय क्या है। पाइथागोरस प्रमेय से आप सभी जानते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर होता है कि नहीं? बिल्कुल सही है। तो पाइथागोरस प्रमेय जो है वो ऊंचाई का स्क्वायर यानी कि लंब स्क्वायर, पाइथागोरस प्रमेय से लंब ही ऊंचाई कहलाता है, तो लंब स्क्वायर होगा यानी कि x माइनस सेवन का स्क्वायर होगा, x माइनस सात का क्या होगा स्क्वायर, तो ये हो गया लंब स्क्वायर। जोड़ आधार स्क्वायर, तो आधार है x, तो x का होगा स्क्वायर, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर होगा कर्ण स्क्वायर, कर्ण है तेरह, तो तेरह का कर देंगे हम स्क्वायर। ये कैसे मुझे पता चला, क्योंकि आप पाइथागोरस प्रमेय जानते हैं, पाइथागोरस प्रमेय होता है लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर। तो लंब का स्क्वायर, लंब को ही ऊंचाई बोला जाता है, तो सात एक्स माइनस सात का स्क्वायर, आधार है x, तो x का स्क्वायर और तेरह आपके कर्ण हो गए, तो कर्ण का स्क्वायर हो जाएगा। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व करेंगे तो सब कुछ आपको मिल जाएगा। X माइनस सात का होल स्क्वायर यानी कि a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये होगा a square minus two a b, two a और बी आप प्लस बी स्क्वायर यानी कि सात का स्क्वायर, और ये प्लस में एक्स स्क्वायर जो दिख रहा है वो एक्स स्क्वायर हम लिखेंगे ही लिखेंगे। दाहिने में तेरह का स्क्वायर होगा एक सौ उनहत्तर, तेरह का स्क्वायर कितना एक सौ उनहत्तर, ठीक है।
अब आप आगे बढ़िए, x का स्क्वायर जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं एक्स स्क्वायर, एक एक्स स्क्वायर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा और ये एक्स स्क्वायर दिख रहा होगा, तो ये एक एक्स स्क्वायर और ये एक एक्स स्क्वायर कितना होगा, दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से यहाँ तक आप गुना करेंगे तो सात दूना कितना होगा, चौदह होगा, सात दूना कितना होगा, चौदह एक्स मिलेगा। तो ये माइनस चौदह एक्स लिख लीजिए आप, और ये प्लस में सात का स्क्वायर है तो सात का स्क्वायर होता है उनचास, एक सौ उनहत्तर बाएं लाएंगे, एक सौ उनहत्तर जब आप बाएं लाइएगा तो माइनस एक सौ उनहत्तर होगा, माइनस एक सौ उनहत्तर होगा, दाहिने में बच गया जीरो, क्या बचा दाहिने में, जीरो बचा। अब ध्यान दीजिए, दो एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स और एक सौ उनहत्तर में से उनचास घटाइएगा तो माइनस एक सौ बीस बचेगा और बराबर में क्या हो गया, जीरो हो गया। यह एक शुद्ध समीकरण आपको मिला, लेकिन आप चाहें तो इसमें से दो कॉमन ले सकते हैं। क्या कॉमन ले सकते हैं, दो। दो कॉमन लीजिएगा तो यहाँ पर बच जाएगा आपका एक्स एक्स स्क्वायर, दो से चौदह में भाग दीजिएगा तो माइनस सात एक्स और दो से एक सौ बीस में भाग दीजिएगा तो साठ दूना एक सौ बीस बराबर जीरो। तो यहाँ पर आपको निकल के आएगा, क्या निकल के आएगा, ये दो दाहिने भेजिएगा, बट्टा के नीचे जाएगा जीरो के नीचे, ठीक है। ये एक्स एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स बच क्या जाएगा वो देखिए यहाँ पर, एक्स एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स और माइनस साठ बचेगा, बराबर में हो जाएगा जीरो। एक्स एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस साठ बराबर जीरो। अब यह एक शुद्ध समीकरण मिला जो कि बहुत ही सिंपलेस्ट फॉर्म में है। इसका आप गुणनखंड विधि से हल ज्ञात कर लीजिए सबसे पहले। तो देखिए आपको ए और सी को गुना करना है तो ए का मान एक है, सी का मान साठ है। अब इस साठ का ऐसा दो गुणनखंड निकालना है जिसको घटा करके सात पूर्णा चाहिए। तो आप पहले पाँच से लगा दीजिए, पाँच लगाइएगा तो बारह पंचे साठ, बिल्कुल सही यही है। बारह में से सात घटाइएगा तो आपको, सॉरी बारह में से पाँच घटाइएगा तो सात मिलेगा और बारह पंचे साठ भी होता है। तो बारह गुने पाँच ऐसा गुणनखंड है जिसको घटाने पर सात पूर रहा, गुना करने पर तो साठ पूर ही रहा है। तो हम क्या करेंगे आगे देखिए, यहाँ पर एक्स एक्स स्क्वायर को सेम टू सेम लिखेंगे, ये माइनस सात एक्स है ना, हम इसको लिखते हैं प्लस पाँच एक्स, बारह पंचे साठ, बिल्कुल ठीक है भाई, ये हो जाएगा, चलो ठीक है, प्लस पाँच एक्स आ माइनस बारह एक्स, ठीक है। बारह माइनस बारह में से पाँच घटेगा तो माइनस सात तो हो ही जाएगा फिर से, तो ये तो आप समझ में आ ही रहा होगा आप लोगों को। यहाँ पर समझिए ये बारह और पाँच था, ये आपने देख ही लिया, इससे कोई ज़्यादा मतलब हमें नहीं होता है।
माइनस सात को माइनस बारह और माइनस सॉरी प्लस पाँच लिख दिया और माइनस साठ है तो माइनस साठ को सेम टू सेम लिख देंगे और बराबर में जीरो कर देंगे। दोनों में कॉमन लीजिए, यहाँ पर x कॉमन आ सकता है आपका, यहाँ पर बच जाएगा x प्लस पाँच, क्या बचेगा, x प्लस पाँच बचेगा। और यहाँ पर आप माइनस बारह कॉमन ले लीजिए, माइनस बारह जब आप कॉमन लीजिएगा तो यहाँ पर x बचेगा, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस बारह को बारह से भाग देंगे साठ को तो बारह पंचे साठ और बराबर जीरो। क्या होगा अब भाई, तो x प्लस पाँच दिख रहा है, एक ले लीजिए x प्लस पाँच, एक लेंगे हम x प्लस पाँच और एक क्या लेंगे, ये x माइनस बारह लेंगे, x माइनस हम बारह लेंगे बराबर में जीरो होगा। अब दोनों गुणनखंड को एक एक करके जीरो के बराबर करेंगे तो लिखेंगे अब x प्लस पाँच बराबर जीरो और x माइनस बारह बराबर जीरो। चलिए लिखते हैं, क्या लिखेंगे अब, x प्लस पाँच बराबर जीरो और साथ ही साथ x माइनस बारह बराबर जीरो। इधर आपको x बराबर माइनस पाँच मिलेगा और इधर आपको x बराबर माइनस बारह दाहिने जाएगा तो प्लस बारह। तो x का दो वैल्यू मिल रहा है, एक तो माइनस पाँच एक प्लस बारह। तो x क्या है भाई साहब, आप देख सकते हैं x है आधार, आधार मतलब लंबाई, आधार क्या है, एक तरह से तो लंबाई ही होता है आधार, तो आधार जो है वो लंबाई है। तो याद रखिएगा, एक मिनट एक मिनट, अरे भाई साहब याद रखिएगा, अरे एक सेकंड, ओहो एक मिनट एक मिनट रुक जाइए आप लोग। आधार, आधार है भाई साहब x, मतलब किसी भुजा का लंबाई है, और ये भुजा का लंबाई है मतलब लंबाई कभी भी माइनस में नहीं होगा, इसीलिए हम x का ये मान लेंगे, x का ये वाला मान नहीं लेंगे। तो अगर x का मान अगर हम पाँच लेते हैं तो लिखेंगे इसीलिए आधार हमने x माना था और x का मान हो गया बारह सी एम। अगर x मतलब आधार मिल गया इसी, और हम ऊंचाई निकाल सकते हैं, ऊंचाई निकाल सकते हैं।
तो ऊंचाई जो निकालेंगे क्या होगा समझिए। ऊंचाई क्या था भाई साहब, देखो क्वेश्चन में ऊंचाई था x माइनस सात, तो यहाँ पर हम x माइनस सात करेंगे तो आप ही बोल सकते हैं x है बारह, बारह में से सात घटाएंगे तो आपको मिलेगा पाँच। ये पाँच सी एम आपके फाइनल आंसर हो जाएंगे। तो आपको आधार मिल गया बारह, ऊंचाई मिल गया पाँच और कर्ण तो पहले से तेरह था ही। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को क्या कर लिए, बना लिए, और इस तरह से बनाइएगा कभी कोई दिक्कत जो है नहीं आएगा। अब बढ़ेंगे आगे अगले छः नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखिएगा। वैसे तो हम लोग एक एक क्वेश्चन बनाते जा रहे हैं तो इसमें महत्वपूर्ण खाने की कोई ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि सब कुछ आप सीख रहे हैं, ए टू जेड सीख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम छः नंबर क्वेश्चन को सीखने समझने की कोशिश करिएगा। देखिए क्वेश्चन है कि एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है। कुटीर उद्योग मतलब छोटा सा उद्योग, एक दिन में कुछ बर्तन का निर्माण करता है। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग, नग मतलब बर्तन, प्रत्येक नग की निर्माण लागत उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दो गुना से तीन अधिक थी। यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत नब्बे रुपया थी तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत ज्ञात करें। निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत, यानी कि एक बर्तन का कितना कीमत होगा वो आपको क्या करना है, बताना है। तो हम बता रखे हैं कि जो निकालने के लिए बोलेगा उसी को मानेंगे। तो यहाँ पर आपको जो है दो चीज निकालने के लिए बोल रहा है। एक तो निकालने के लिए बोला जा रहा है निर्मित बर्तनों की संख्या और दूसरा प्रत्येक नग की लागत। तो हम क्या करेंगे, जब हल करेंगे तो बर्तनों की संख्या मान निकालेंगे, मानेंगे, लिखेंगे माना कि बर्तनों की संख्या बराबर x। तो चलिए शुरू करते हैं, सीखने की कोशिश कीजिएगा। जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो लिखेंगे माना कि निर्मित बर्तनों की संख्या, निर्मित बर्तनों की संख्या, निर्मित बर्तनों की संख्या x मान लिया हमने, यानी कि मान लिया कि x बर्तन बनाया गया। अब अगर निर्मित बर्तनों की संख्या x है तो प्रत्येक वस्तु के उत्पाद की लागत, यानी कि प्रत्येक नग के उत्पाद की लागत, प्रत्येक नग की लागत ज्ञात, लागत भी निकाल लेते हैं। तो लिखेंगे इसीलिए प्रत्येक नग की लागत, प्रत्येक नग की लागत, तो प्रत्येक नग की लागत क्या होगा समझिएगा। लागत क्या होगा, लागत के बारे में क्वेश्चन बोला गया है कि एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग की निर्माण लागत उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दो गुने। तो बर्तन का जो संख्या है वो x है, इसका दो गुना करेंगे तो ये दो एक्स हो जाएगा और दो गुने से तीन अधिक थी, तो दो गुने से तीन अधिक करने के लिए इसमें तीन क्या करना होगा, जोड़ना होगा। तो इसी ये हो गया प्रत्येक नग की लागत निर्माण किए गए बर्तन की संख्या के दो गुना से तीन अधिक। तो हमने निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या x माना है, तो x का दो गुना दो एक्स और उसमें तीन अधिक मतलब तीन जोड़ना होगा, तो ये दो एक्स प्लस तीन ये हो गया प्रत्येक नग की लागत, यानी कि प्रत्येक वस्तु की लागत हो गया। अब प्रश्न में कुछ बोला जा रहा है, प्रश्न में बोला जा रहा है कि कुल निर्माण लागत नब्बे रुपया थी, उत्पादन की कुल लागत नब्बे रुपया थी। प्रश्न में बोला जा रहा है कि कुल निर्माण लागत कितना थी, नब्बे रुपया। तो लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से देखिए कुल निर्माण लागत है नब्बे रुपया, तो कुल निर्माण लागत कैसे निकालते हैं हम? एक वस्तु का कीमत जो है उसको वस्तु की संख्या से गुना कर दीजिए, कुल वस्तु की संख्या से वस्तु के एक वस्तु की कीमत को गुना कर दीजिएगा तो कुल, आ, कुल निर्माण लागत आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर निर्मित बर्तनों की संख्या x है, x से हम गुना कर देंगे प्रत्येक नग की लागत को, यानी कि एक वस्तु की कीमत को, एक वस्तु की कीमत को पूरे वस्तु की संख्या से गुना कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, कुल निर्माण लागत होगा कि नहीं होगा। तो यहाँ पर कुल निर्माण लागत यहाँ पर नब्बे रुपया हो गया, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व कीजिएगा तो क्या होगा, x को दो एक्स से गुना कीजिएगा तो ये दो एक्स स्क्वायर होगा, x से तीन को गुना कीजिएगा तो ये तीन एक्स होगा, एंड नब्बे को बाएं ले आएगा तो माइनस नब्बे बराबर जीरो हो जाएगा, माइनस नब्बे बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब क्या करेंगे आप, इसी समीकरण को हल कीजिएगा, आपको x का मान मिल जाएगा और x प्लस दो एक्स प्लस तीन का भी मान आप निकाल सकते हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। हम जानते हैं कि ए को सी से गुना करना पड़ेगा, तो दो को नब्बे से गुना कीजिएगा तो नौ दूना अठारह, एक सौ अस्सी हो जाएगा। अब एक सौ अस्सी का ऐसा दो गुणनखंड निकालना है जिसको घटा करके तीन पुराना है, घटा करके क्या पुराना है, तीन पुराना है। इस नब्बे में आप लगा सकते हैं दो से तो कितना हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा। हम्म एंड तीन से लगा दीजिएगा तो पंद्रह हो जाएगा, पाँच या पंद्रह। तो आपने देखा कि देखिए तीन दूना छः, छः दूना बारह हो रहा है, तो बारह गुने पंद्रह एक सौ अस्सी होगा, और बारह घटाइएगा पंद्रह में से तो तीन मिलेगा। तो इसका मतलब हम बारह गुने तेरह एक गुणनखंड ले सकते हैं, जिसको घटा करके तीन पूर रहा है। तो हम यहाँ पर दो एक्स एक्स स्क्वायर को सेम टू सेम लिखेंगे, और तीन एक्स जो है इसको लिख देते हैं हम प्लस पंद्रह एक्स और माइनस बारह एक्स, और माइनस क्या लिखते हैं बारह एक्स, और माइनस नब्बे जो है इसको तो सेम टू सेम लिखना ही होगा, बराबर में जीरो लिखना ही होगा। ठीक, अब बढ़ेंगे हम आगे, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा क्या होगा यहाँ पर। देखिए इस दोनों में और इस दोनों में कॉमन खोजिए, कॉमन खोजिएगा तो देखिए यहाँ पर आपको, अच्छा एक काम कीजिए, हाँ बात तो ठीक ही जा रहा है, लेकिन हल्का यहाँ पर इसको चेंज करके लिख देते हैं हम, बात वही होगा, आगे पीछे कर देते हैं ताकि आपको सहूलियत हो। देखिए ये प्लस पंद्रह एक्स है और माइनस बारह एक्स है, हम पहले माइनस बारह एक्स लिख लेते हैं, पंद्रह एक्स बाद में लिख देंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखिएगा क्या होगा, हम पहले लिख लेंगे क्या चीज़, तो माइनस बारह एक्स लिखेंगे और फिर प्लस पंद्रह एक्स लिखेंगे, इससे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं क्योंकि पंद्रह एक्स माइनस बारह एक्स तो तीन एक्स तो अभी भी हो रहा है। लेकिन अब हमें कॉमन लेने में बहुत ही बड़ा होगा फ़ायदा इस दोनों में, तो समझने की कोशिश कीजिएगा क्या फ़ायदा होने वाला है। फ़ायदा ये होगा कि जो दो एक्स एक्स स्क्वायर है आ माइनस बारह एक्स, इसमें से दो एक्स आप कॉमन ले सकते हैं। अब दो एक्स कॉमन ले सकते हैं, कैसे समझिए, यहाँ पर हल्का इसको मिटा उठा देते हैं, क्या तो समझने की यहाँ पर कोशिश कीजिएगा। अगर कॉमन लीजिएगा तो क्या होगा, देखिए दो एक्स कॉमन लीजिएगा तो दो एक्स से भाग दीजिएगा दो एक्स एक्स स्क्वायर में, तो यहाँ पर एक्स बचेगा। दो से बारह को भाग दीजिएगा तो छः हो जाएगा और एक्स तो कट जाएगा। ठीक, अब फिर पंद्रह एक्स माइनस नब्बे में आप प्लस पंद्रह कॉमन ले लीजिए, प्लस पंद्रह कॉमन लीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक्स मिलेगा, नब्बे को पंद्रह से भाग दीजिएगा तो पंद्रह छक्के नब्बे यानी कि छः मिलेगा। ये पंद्रह से दीजिएगा नब्बे भाग तो पंद्रह छक्के नब्बे तो होगा ही होगा, बराबर जीरो। दोनों कोष्ठ एक जैसा है, जिसमें से एक एक्स माइनस छः आप ले लीजिए और ये दो एक्स प्लस पंद्रह तो आप लेंगे ही लेंगे, दो एक्स प्लस पंद्रह और बराबर जीरो। अब क्या करेंगे भाई साहब, तो हम दोनों को जीरो के बराबर करेंगे, तो लिखेंगे अब अब हम क्या करने वाले हैं, तो x माइनस छः को जीरो के बराबर करेंगे और दो एक्स प्लस पंद्रह को भी जीरो के बराबर करेंगे। तो इधर देखिएगा x बराबर इधर मिलेगा आपको प्लस छः, क्योंकि माइनस छः दाहिने जाएगा तो प्लस छः मिलेगा, और इधर जो है आपको x जो मिलेगा पंद्रह जाएगा तो माइनस पंद्रह होगा और ये दो बट्टा में आ जाएगा क्योंकि गुना के रूप में है। X का दो वैल्यू मिल रहा है, जबकि हमें x का एक ही वैल्यू कोई लेना होगा। क्यों एक ही वैल्यू लेना होगा? क्योंकि x बर्तनों की संख्या है और बर्तन का संख्या कभी भी माइनस में नहीं होगा या फिर भिन्न में नहीं होगा, इसीलिए x बराबर माइनस पंद्रह बट्टा दो नहीं लेंगे हम, x का मान लेंगे छः। X का मान छः लेने का सीधा सीधा मतलब है कि निर्मित बर्तनों की संख्या है छः और प्रत्येक नग की लागत इसी के आधार पर हम क्या करेंगे, निकालेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लिखते हैं, अब लिखेंगे इसीलिए निर्मित बर्तनों की संख्या क्या लिखेंगे, यहाँ पर तो लिखे ही थे हम लोग कि निर्मित बर्तनों की संख्या, तो लिखेंगे इसीलिए निर्मित बर्तनों की संख्या, निर्मित बर्तनों की संख्या, निर्मित बर्तनों की संख्या जो है हमने x माना था और x का वैल्यू मिला है छः। X का वैल्यू क्या मिला है प्यारे बच्चों, छः मिला है, यानी कि एक दिन में छः बर्तन बनाए जाते होंगे। एवं दूसरा चीज भी हमें निकालना है, क्या निकालना है, प्रत्येक नग की लागत निकालना है, प्रत्येक नग की लागत। तो प्रत्येक नग की लागत कितना होगा भाई, प्रत्येक नग की लागत जो है वो आपको पता होना चाहिए कि दो एक्स प्लस तीन हमने माना था, कितना, दो एक्स प्लस तीन, तो वही करेंगे यहाँ पर दो एक्स प्लस तीन को सॉल्व करेंगे, दो एक्स का वैल्यू छः और प्लस तीन, छः दूना होगा बारह प्लस तीन यानी कि पंद्रह। तो ये प्रत्येक बर्तनों की संख्या है और ये प्रत्येक नग की लागत है। ये फाइनल आपके आंसर हो जाएंगे। यहाँ पर इस तरह से आप बना सकते हैं, कोई बड़ी सी बातें नहीं है। इस तरह से आपने ये बना लिया। अब बढ़ते हैं आगे। अब ये आपका जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद अगले क्लास में जो हम शुरू करेंगे वो प्रश्नावली चार दशमलव तीन शुरू करेंगे। चार दशमलव तीन में एक नया विधि पढ़ेंगे जिसका नाम होगा पूर्ण वर्ग बनाने की विधि, यानी कि पूर्ण वर्ग विधि से हम द्विघात समीकरण का मूल निकालना सीखेंगे। एक नया तरीका, मतलब एक नया चीज़ है, नए एनर्जी, नए उमंग के साथ हम लोग इस अगले क्लास में इसको सीखेंगे। तो चलिए हम मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Good bye, take care.